नमस्कार बहुत स्वागत है आपका देवसैनी एकादसी इस बार कुछ खास संयोग के साथ आया है देवसेनी एकादसी के दिन भगवान स्रीहरी चार महिने के लिए सो जाते हैं निद्रा में चले जाते हैं चीर सागर में और यहां से सिव जी पूरे संसार का संचालन करते हैं देव सैनी एकादसी के दिन विसेश तोर पर स्री हरी की विसेश पूजा अर्चना की जाती है और मनो कामनाओं की पूर्ती के लिए कुछ खास प्रियोग भी किये जाते हैं चुकि हिंदू पंचांग के अनुसार आसार मास की सुकल पक्ष की एकादसी को जो हमारे सनातन धर में हरी सैनी एकादसी भी कहते हैं और चातुर मास सुरू हो जाता है तमाम सुभ मांगली कारे बंद हो जाते हैं साधी विवा ग्री प्रवेश मुंडन जैसे सुभ कारे निस सेद माने गये हैं और इस दिन पर भगवान स्रीहरी बिश्णू के साथ माल लक्ष्मी का भी पार्ट करने का विधान है और कथा जरूर पढ़ना चाहिए इस दिन देवसेनी एकादसी की अगर हम दो सब्दों में कथा आपको सुना दें तो आपको अच्छा लगेगा देखि पर उनके राज में भयंकर अकाल की समस्या खड़ी इसके कारण प्रिष्टिती बहुत जादा नाजुक हो गई तब प्रजा को परिसान देखकर राजा अपनी सेना लेकर बन में गये और वहां उन्हें रिसी अंगिरा मिले राजा मानधाता ने रिसी अंगिरा को अपनी सम राजा मानधाता ने यह बरत किया जिसके फलसरूप उनके राज में बर्षा होने लेगी प्रजा अकाल से बच गई और यह बरत करने वाले जातक के सभी पाप दूर हो जाते हैं मनोकामनाएं पुर्ण होती है तो इस दिन भगवान स्रीहरी के साली ग्राम स्वरूप की और अपने घर के तुलसी जी में तुलसी का जहां भी आपका तुलसी जी है गमला में है या सिमेंट का बनाओा है चौरा जिसको चबूतरा कहते हैं वहाँ पर एक स्वास्थिक सिन्दूर से जरू बना दे और पूजा अर्चना करें साली ग्राम चुकी बहीं पर रहते हैं तुलसी जी के पास न और जब आप इस दिन नहाईएगा न तो नहाने के पानी में गंगा जल डालके नहाईए या फिर तुलसी के पत्ते डालकर नहाईएगा तो आपके जीवन की मुस्किलें दूर हो जाएगी अगर तुलसी का पत्ता भी ना हो तो कुसा घास डालकर सिप जी की पूजा प्रारंब हो जाएगी लेकिन एक और प्रियोग आप कीजेगा अगर कोई भी विसेश मनोकामना है तब पास के किसी भी मंदिर के दिवाल पर उल्टा स्वस्तिक बना कर चले आए जब मनोकामना पूर्ण हो जाए तो सीधा स्वस्तिक बना दीजेगा की मुश्किले भी समाप्त होंगी सिप जी को मनाने का भी इस दिन विदान है हलाकि यहां से साबर मास भी शुरू हो जाएगा चार दिन बात से तो ऐसे में स्रीहरी की जो आप पूजा कीजिएगा ना उन्हें पीले पुस्प पीले फल पीली वस्तु अर्पित करें और पं जो इस दिन अगर आप करजों से परेसान हैं तो स्रीहरी के साथ मालक्ष्मी की भी पूजा करें और संबब हो तो स्रीसुक्तम का पाट करें इसके साथ ही एक सिक्का स्रीहरी के चर्नों में रख दीजिएगा और यह सिक्का बाद में समाल कर रख लें पीपल के बिक्ष पर मा लक्षमी का निवास होता है स्रीहरी भी इस दिन एकादसी तिती पर पीपल के बिक्ष में रहते हैं तो पीपल के बिक्ष में अगर आप जल में मीठी बस्तू डाल कर अरपित करें तो करजों से मुक्ती मिलती है अगर काला तिल डाल कर अर्पित करें तो पित्री दो समाप्त हो जाते हैं और साथ ही अगर आप जल में जैसे दूध है, काला तिल है, मिस्री है, पुस पे सब डाल कर अर्पित करें तो बिसेश क्रिपा के पात्र हो जाते हैं साम के वक्त एक घी का दिया जरूर जलाईएगा पीपल के नीचे एक आदसी तिथी पर ताकि कर्ज मुक्ती मिले और धन आता रहे बहुत सिंपल है लेकिन ये प्रियोग हम सिंपल तरीके से आपको बता रहे हैं आप अपनी सुभिधानुसार प्रियोग कीजिएगा लंबे का दिलग कैसे लगाएंगे जैसिकि हल्दी पॉडर वाला है एक च्छोटी सी कटोडी रख लें पुजास्थान पर उसपे हल्दी डाले रखें एक चुटकी और उसमें एक दो बुंद पानी डाल का तिलग कर सकते हैं केसर है दो चार पंखुरी डाल दे पानी दो चार पित करें जैसे कि दो चार छे आठ और आप ये केला पित करने के बाद बच्चों में बित्रित कर दीजेगा वैसे आप गनेश जी को भी केला का माला पहना सकते हैं इस दिन और फिर बाद में सभी छोटे-छोटे बच्चों में सभी केला को ले आकर बित्रन कर दे संतान की प लाता है धनिये की पंजीरी बना कर भी उनको भोग लगा सकते हैं पूजा में संख जरूर बजाईएगा तीन बार सुभा में और तीन बार साम में सकात्मक उर्जा बढ़ेगी और निगेटिव एनरजी दूर हो जाएगी चुकि देवसेनी एकादसी के दिन दान करने का भी हो जाते हैं तो इस एकादसी के दिन स्वस्तिक का विशेस परियोग किये जाते हैं तो आप जरूर कीजेगा और जो स्वस्तिक है अपने घर के पुजास्थान पर भी बना सकते हैं अपने घर में जितने भी आपके दरवाजे हैं चौकट हैं सभी चौकट के ऊपर में ठीक स्थिर रहेगी और जीवन में परिसानिया नहीं आएगी तो स्वस्तिक का महत बहुत जादा है आप लाल रंग से ही बनाना है इस बात का ध्यान रखिएगा और साथ ही घर के मुख्य दरवाजे पर आम के पत्तों का या असो के पत्तों का तोरन जिसको हम बंदनवार भी कहते हैं जरूर लगाईयेगा पिछले वाला हटा दें पहले वाला और नया लगा दें और साथ ही स्वस्तिक तो बनाना है हर हाल में साथ ही जब आप भगवान के सामने दीपक जलाईयेगा तो घी Hari का दिया होगा और इसमें दो लॉंग जरूर डाल दें ये आपके मन्नत को पूरी करेगा जब भी कोई मनो कामना हो तब नियमी तुरूप से आप दीपक में लॉंग डाल कर जनाए तो मननत पूरी होती है पास के किसी भी मन्दिर में जाकर एक दिया जरूर जलाईएगा इस एकादसी के दिन ताकि आपका ब्रत पूर्ने तयाप फल दे वैसे सिपजी का मन्दिर हो तो सरवत्तम होगा तो अपनी विसेस मनोकामनाओं की पूरती के लिए चाहे आपको जौब की प्राप्ति के तलास है या पिर आप चाहते हैं कि आपका ब्यापर अच्छा चले या आप चाहते हैं कि अपना मकान हो तमाम जो भी आपका बहुत इक सुपसादन है उसके लिए आप पास के किसी स्वस्तिक बना दीजिएगा फिर से जाकर वहीं पर अगर आपकी जब मन्नत पूरी जाती है तब और भगवान को धन्यबाद जरूर कहिएगा तो इस तरह से आप इस एकादसी के दिन अपनी मनोकामनाओं की पूरती के लिए ये विसेस प्रयोक करें और तुलसी जी में ज कि सिख्का रख दिजिएगा बाद में सिख्का को उठाकर संभाल रख ले और ये सिख्का सिद्धो हो जाएगा कहीं भी आप इस तिक को ले कर जाएंगे आपको सफलता मिलने के परसंटेज बढ़ जाएंगे शैनी एकादसी इस बार देशैनी एकादसी बहुत ही खास सु पूने चले जाएंगे और वो देव उठनी एकादसी को उठेंगे लेकिन इस दिन अगर नहाने के पानी में कुछ खास चीजें डाल दे तो जीवन के कस्ठी मिट जाएंगे तो बिस्राम करने की मुद्रा है लेकिन जाते जाते धेर सारे आसिरबाद दे कर जाएंगे तो चा देव जी की पूजा तो होगी लेकिन इस देव सेनी एकादसी के दिन जब आप सुवस्वस उठकर असनान कीजेगा तो नहाने के पानी में अगर संबब हो तो पवित्र नदी सरोवर में घर में नहाते हैं तो गंगा जल डाल के नहाएं गंगा जल अगर ना हो तो तुलसी के पत्ते डाल कर नहाएं बाद में पत्ते को किसी पास के घर में किसी गंबले में मिट्टी में दे के दबा दीजेगा अगर तुलसी के भी पत्ते ना हो तो कुसा घास कुसा घास तो आपको पता होगा डाल कर नहाएं अब कुसा घास भी नहीं है तब एक चुटकी हल्दी डाल कर नहाले तो जो सुभ मंगली कारे बंद भले ही हो जाएंगे लेकिन आप हल्दी डाल कर नहाते हैं तो आपके जीवन में सुभ और मंगल ही मंगल होगा बहुत सिंपल है आपके पास जो भी सामर्थ है आप उसी चीज को डाल कर नहाए लेकिन सबसे जरूरी क्या है सबस झाल झाल